कि आप लोगे ना रिविजन करने को लगते हो दो दिन का प्लान बना लिया बट जो आप प्लान सोचते हो ना उससे जाधा आपका टाइम एक्सीड कर जाता है आपको यही नहीं पता कि किस टॉपिट हो कितना देना चाहिए और किस चीज की कितनी वर्थ है उसको रिविजन भी कैसे करना चाहिए तो I felt like यह जो मैंने 3 days or 1.5 days का revision plan बनाया है कई लोग जो 2 दिन में revise करना चाहते हैं उनके लिए 1.5 days या 2 दिन same plan रहेगा या फिर 3 दिन में तो मेरे ख्याल से recommended चीज यह रहेगी कि पहला revision आपका 3 दिन में होना चाहिए अभी बचेवे time में at least इनका एकी गुरुप है वो तो 3 दिन में होना है तो तब ही आप कर पाओगे जब आपका एक्जाम से एक दिन पहले आपने जलब एक्जाम से जो पहले वाला revision ना आपका जस्ट एक्जाम से पहले वाला चाहे वो पंदा दिन पहले हुआ हो चाहे वो आपका 1.5 या 2 days के अंदर होना चाहिए अगर आप इस strategy को follow करो होगे तो आपका exam में course खतम हो पाएगा, revise हो पाएगा और अगर आपका exam में majority बच्चे fail इसलिए होते हैं मेरे ख्याल से आप लोग agree भी करते होंगे कि हमारा course revise नहीं होता exam से दिन पहले या बहुत ज्यादा कई topics हम बहुत भगा-भगा के करके जाते हैं तो जो लोग pass होत जिनके 75 plus marks थे ठीके last दो अटेम के बच्चे जिनके 75 plus marks थे तो 20 बच्चों से एक survey किया गया इनसे बात है की गई उसमें अपने inputs दिये तब जाके plan बन पाया है यह plan इस basis में बनाया हुआ है यह plan आपके सामने है देको screen में यह time जो दे रखाए यह इस basis पे है कि आपने topics प सब देखा हुआ है इस basis पे plan बनाया हुआ है ठीक है तो इस जो फाइल है इसकी PDF आपको मिल जाएगी एक drive का link दे रहा है नीचे उसमें आपको मिल जाएगी और हमने important questions भी दिये थे इसका दो मैंने Instagram पे डाला था अगर आपने यह कर लिया और यह plan follow कर लिया तो I assure you कि आपके 75 70 plus number कहीं नहीं जा रहे तो कि इसमें सब कुछ कवर्ड कर रखा है अब जैसे basic plus supply chapter है basic introduction supply है सवाल यादे revision कैसे करें इंपॉर्णन topics दे रखें जो देखने देखने है इक questions दे रखें इनको भी आपको साथ में revision में देखना देखना है अगर आपको लगता है नहीं इनके अलाबर कोई ऐसा question है जो आपको लगता है कि आप कर टे टाइम पहले दिक्कत आई थी तो अगर तेन देन जिनके 11 घंटे अगर आप दोगे तो इतना तो दे नहीं पड़ता है और अगर आप 1.5 या 2 देस का प्लाइन बनाओगे तो अप्रॉक्सिमल्टी 17-18 घंटे और 7.5, 7.25 वार हो रहे हैं कि 33 पंट कुछ और हैं तो round of मैंने 34 और 17.5 ले लिया यह प्लान इक कमेंट देखो topics का revisions तो आपको करना ही है और जितने questions की मैं list दे रखे हैं अब suppose कर आपको वो list भी ज्यादा लग रही है तो उन में से कुछ questions पर topics तो एक बाद देखके जाने है क्योंकि खाली questions करके जाते हो तो satisfaction नहीं आता कि revision भी हुआ है नहीं हुआ तो concepts तो revision करना ही कर करना है प्लस कुछ important question का revision करना है अब जैसे अगर मैं three days वाली plan की बात करूँ तो जैसे आपको लिखके देखने रहेंगे हैं अगर जैसे अपन book खोले हैं हमाना question bank जैसे अपन खोलते हैं तो आप देखिए ITC chapter के लिए question number ये कुछ questions है valuation के और ITC के जो मैं आपको बतायता हूँ जो आपको three days वाले plan में अगर आप लिखके देखोगे तो ज्यादा बहतरी रहेगा एक question है आपका question number 53 नहीं है फिर वो 54 question है 54 question को अगर आप लिखके देखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा important question है इस attempt के लिए बात करूं valuation chapter के अंदर भी कई concept ऐसे हैं जो कि important है जो आपको लिखके ही देखने चाहिए जैसे अगर अपन वैलिखके बात करें तो आप देख सकते हैं कौन कौन से question आपने एक question दो लिखके देखना है जिसे question number 41 it's a very good question तो इसको आपको एक बार बस फटावर फटावर लिखके देख लिए नहीं कि पूरा सजार है बस इतना सद करके देख लो चल जाएगा ठीक है तो यह question आपने एक इसका question है इसको लिखके देख लेना एक्जाम से पहले तो इस question की केस्टड़ी आई थी last attempt में लास में लास में थी पूरी आठ नमबर केस्टड़ी बना के देदी इस यहने कभी question की form में आयता है कभी question की form में आता है बाकी आपको important question की list मैंने देई दिये लगता है दूस दिन बाद यार अभी तो इतने सारे topics बाखी है तो आपके सामने time table रहेगा ना कि इसके लिए reasonable time है प्लस माइनस five पांट दसमें डूपर नीचे होते हैं वो चलता है बड़ आपको at least यह पता होगा कि exemption में हम 6 गंटे दे रहें लेकिन देने चाहिए तीन गंटे ही और फाइव डेज वाले प्लान में इसमें भी रिसर्च करी है यहां भी exemption इतना ही होगा जैसे कोई time of supply है तो 1.5 डे तो बीस मेंट देन है तो यह जो अप्रॉक्सिमेट प्लान एक दम जबदस्ट तरीके से बनाए यह बरोसा नहीं हैना जब किसी कोड़ होती है हाली एकार कोई चैप्टर होता है जो बिल्कुली रबेश हो जहां से उम्मीद नहीं हो लेकिन ऐसा को छोड़के नहीं जा सकते तो आपको देना हर टॉपिक कोई टाइम है बतलब ठीक है जो टाइम बता रहे हैं उससाब से चलना और इसमें मैंने इंपॉर्डेंट कोशन की लिस और इसको देख लेना आपका मोर्दन इनफ है एडवांस लिंग को जाधा टाइम नहीं दिया वीसमेंट दस्मेंट क्योंकि इस बार आने की कोशन उमीद कम है एडवांस लिंग से अपकी बार पैनलिटी का कोशन आने की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है तो पैनलिटी कि यार हमको ना कोशन की प्रक्टिस ज्यादा चाहिए क्योंकि कोशन से नंबर रहेंगे आपका ऐसा सब्यक्त है जो आपका 70 प्लस स्कूर कर सकता है और यह अटेंट आपका गोल्डन अटेंट है किसी को लगता है नहीं अब भी ऐसा रिवीजन हो जाए जो 40-50 गंटे के अगर आपको अच्छे साथ यूट्यूब रिवीजन वीडियो से भी काम हो जाएगा अगर आपको कोशन का ही देखना है कि सारे कोशन का रिवीजन करना है तो you can go for that otherwise कोई दूरत नहीं है लगबग लगबग बहुत सारे बच्छों ने इंडिया में खरीदा है तो हमको वैसा कुछ है भी नहीं ठीक है तो आप ये प्लैन फालो करो ये बिल्कुल क्याइक टाइम है आपके लिए हर चैप्टर के टाइम दे रखा है अटलीस आपको MCQ जो है ना MCQ की के स्टेडी लास अटैम की बुकलेट में 40 कोशन दे अभी ICA ने कम कर दी है एक ICA कोशन दे देगा जो पुरानी बुकलेट का होगा और आप नहीं बुकलेट करके जाओगे गड़ बड़ जाएगी तो पुरानी बुकलेट की जितने भी कोशन में यूट् काश गर डालना MCQ बुकलेट मिल जाएंगे 21 से 30, 31 से 40, 123 ऐसे कुछ मिल जाएंगे उनको देखते जाना ठीक है तो help होगा काफी चलिए thanks a lot bye bye take care कुछ लगे तो comment करिए अगर अच्छा लगा तो do like this video आ लाइक से क्यों वीडियो स्प्राइड हो जाता है automatically bye bye take care